जेम्स किचन में आपका स्वागत है। तो चलिए आज हम बनाते हैं कुछ अलग रीत से कचौरी मटर रोल। ये हमने गेहूं के आटे से बनाया है। ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इसे बनाने के लिए हमें करीबन तीन कप जितना गेहूं का आटा लेना है। अब इसमें हमें चार चम्मच जितना तेल डालना है। हमें चार टेबलस्पून जितना तेल इसमें डालना है। अब इसमें हम एक टीस्पून जितना जीरा और एक टीस्पून जितनी अजवाइन और नमक स्वाद अनुसार इसमें ऐड करेंगे। अब इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इसमें मोयन इतना डालना है कि जितना जब हम इसे अच्छे से मिक्स करें तब हमारा आटा कुछ इस तरह बंधना चाहिए। ये एकदम परफेक्ट है मोयन में। अब इस इसमें हमें थोड़ा थोड़ा पानी करके इसे एक टाइट डो रेडी करना है। हमें डो को टाइट ही रखना है। हमें रोटी के आटे जैसा सॉफ्ट नहीं बनाना। हमें इसे थोड़ा सा कड़क ही बांधना है। अब हमें थोड़ा सा तेल लेके इसे अच्छे से मसलते हुए सेट कर देना है। अब इसे हमें करीबन आधे घंटे के लिए एक साइड सेट होने रख देना है, जब तक हम बनाते हैं मटर का स्टफिंग। इसके लिए मैंने यहाँ पे दो कप जितने मटर लिए हैं। इसे मैंने पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसे हमें क्रश करना है। हमें सभी मटर एक साथ क्रश नहीं करना है। हमें थोड़ा थोड़ा करके ही इसे क्रश करना है। हमें इसे अधकचरा क्रश करना है, कुछ इस तरह। अब इधर मैंने बॉयल आलू लिए हैं। इधर मैंने एक मीडियम साइज़ का और एक छोटा, यानी आप एक बड़ा आलू भी इसमें ले सकते हैं। अब इसे हमें अच्छे से कद्दूकस करना है। हमें इसे एकदम जीना ही कद्दूकस करना है, एकदम बारीक वाला। अब मैंने इधर चार हरी मिर्च ली है। इसे हमें एकदम छोटा छोटा चॉप करना है। अब हमें एक कढ़ाई लेनी है। इसमें करीबन चार टेबलस्पून जितना हमें इसमें ऑयल लेना है। अब इसमें वन फोर्थ टीस्पून जितनी हींग, हाफ टी स्पून जितना जीरा और चार चॉप की हुई हरी मिर्च को हमें इसमें ऐड करना है। अब सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है।
अब इसमें हमें मटर को ऐड करना है। अब हम इन सभी को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम दो टेबलस्पून जितना चने का आटा यानी बेसन ऐड करेंगे। एक टेबलस्पून जितना लाल मिर्च पाउडर, वन फोर टेबलस्पून जितना हल्दी पाउडर, वन टेबलस्पून जितना धनिया पाउडर और वन टेबलस्पून जितना गरम मसाला। अब इन सभी को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इसमें बेसन के आटे को अच्छे से मिक्स करना है ताकि वो अच्छे से इसमें सेक जाए। अब इसमें हम थोड़ा सा कड़ी पत्ता ऐड करेंगे, नमक स्वाद अनुसार। अब इसमें हम एक नींबू का रस ऐड करेंगे और जो हमने बॉईल आलू को स्मैश किया था, अच्छे से कद्दूकस किया था, उसे हम इसमें ऐड करेंगे। अब इन सभी को भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट तक इन्हें अच्छे से पकने देंगे। अब इसमें हम हरा धनिया ऐड करेंगे और इसे भी थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और इसे हम गैस की फ्लेम बंद करके इसे हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। जब ये अच्छे से ठंडे हो जाएंगे तब हम कुछ इस तरह इसके रोल बना लेंगे। हमें इनके छोटे ही रोल बनाने हैं, बहुत बड़े रोल नहीं बनाने। कुछ इस तरह हम सभी रोल इसके बना लेंगे। अब हमने जो एक डो रेडी किया था, वो जो हमने सेट करने रखा था, उसे हम अच्छे से फिर से एक बार अच्छे से मसल लेंगे ताकि हमारा आटा एकदम अच्छा रेडी हो जाए। अब इसकी भी हम छोटी-छोटी लोइयाँ रेडी करेंगे। जितना हमने मटर के स्टफिंग का रोल रेडी किया था वो ही हिसाब से हमें इनकी लोइयाँ रेडी करनी है। हमें बहुत बड़ी लोइयाँ रेडी नहीं करनी है। अब हम सभी लोइयों को एक कपड़े से ढक देंगे और एक-एक लोई करके अब हम इसे बेलेंगे। हमें इसे ओवल शेप में ही बेलना है, कुछ इस तरह।
हमें इसे बहुत पतला नहीं बेलना है। अब छुरी की मदद से हमें कुछ इस तरह इसमें चार, तीन से चार कट रखने हैं। अब जो हमने मटर का स्टफिंग रेडी किया था उसे हमें कुछ इस तरह बीच में रखना है और चारों ओर पानी लगाना है और इसे कुछ इस तरह हमें फोल्ड करना है। हमें दोनों साइड से भी अच्छे से कुछ इस तरह फोल्ड कर लेना है। अब इसका एक अच्छे से टाइट रोल कर देना है और रेडी है हमारा मटर कचौरी रोल। इसी तरह से हमें सभी रोल रेडी कर देने हैं। एक बार और मैं आपको बताती हूँ हमें किस तरह इसे रोल करना है। पहले हमें ओवल शेप में इसे बेल लेना है अच्छे से। हमें ये बहुत पतला नहीं करना है, हमें थोड़ा ठीक ही रखना है। अब चाकू की मदद से यहाँ पे हमें कट देने हैं। आप तीन या चार कट आपके हिसाब से दे सकते हैं। अब हमें चारों ओर अच्छे से पानी लगा देना है। अब हमारे स्टफिंग को एंड में सेट कर देना है और कुछ इस तरह फोल्ड कर देना है। साइड से भी हमें दोनों बाजू से अच्छे से फोल्ड कर देना है, कुछ इस तरह। और अभी एक टाइट रोल हमें इसे बना देना है और रेडी है हमारा मटर कचौरी रोल। अब हम इसे एकदम लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे। हमें एकदम लो फ्लेम पे ही इसे फ्राई करना है ताकि ये अच्छे से अंदर से भी पक सके। हमें इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। देखिए कुछ इस तरह। और रेडी है हमारे मटर कचौरी रोल। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए और आपके दोस्तों के साथ भी इसे ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.